नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में बिहार की तर्ज पर होगी पचास हजार शिक्षकों की नियुक्ति। Jharkhand के प्राथमिक व मध्य विद्यालयों में शिक्षकों की नियुक्ति की प्रक्रिया को लेकर विभागीय स्तर पर जल्द निर्णय लिया जाएगा। इसके लिए बिहार, पश्चिम बंगाल व दिल्ली की शिक्षक नियुक्ति नियमावली की जानकारी जुटाई गई है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने इन राज्यों की नियुक्ति प्रक्रिया की जानकारी मांगी थी। उन्होंने विभागीय अधिकारियों से इस संबंध में विचार विमर्श भी किया है। संकेत है कि Jharkhand सरकार बिहार के नियमावली को ही यहाँ भी नियुक्ति का आधार बनाएगी। इस माह के अंत तक इस संबंध में निर्णय ले लिया जाएगा। इसके बाद Jharkhand में भी बिहार के आधार पर पंचायत स्तर पर पचास हजार पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति का रास्ता साफ हो जाएगा। इसके लिए आरक्षण रोस्टर क्लियर किया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने कहा है कि Jharkhand के युवाओं के हित को ध्यान में रखकर ही नियुक्ति होगी। बता दें, बिहार में शिक्षकों की नियुक्ति के लिए वर्ष 2020 में बिहार पंचायत प्रारंभिक विद्यालय सेवा शर्त नियमावली बनाई गई है। देवघर में बीजेपी प्रदेश कार्य समिति की बैठक 23 जनवरी से शुरू। देवघर के मेहर गार्डन में बीजेपी प्रदेश कार्य समिति की बैठक 23 और 24 जनवरी को होगी। 17 साल बाद देवघर में होने वाली इस बैठक को लेकर भाजपा जिला कमेटी ने जोरदार तैयारी की है। बैठक में शामिल होने के लिए 450 डेलीगेट्स देवघर आ रहे हैं। इसमें भाजपा के प्रदेश प्रभारी लक्ष्मीकांत वाजपेयी, क्षेत्रीय संगठन मंत्री नागेंद्र, संगठन महामंत्री करमवीर सिंह, केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा, केंद्रीय मंत्री अन्नपूर्णा देवी, भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी, पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास, प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश समेत राज्य के सभी सांसद, विधायक, जिला अध्यक्ष, जिला प्रभारी, प्रदेश पदाधिकारी व प्रदेश कार्य समिति के सदस्य शामिल हैं। शनिवार को संगठन महामंत्री करमवीर सिंह एवं प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू देवघर पहुंच गए हैं। बैठक स्थल के पास तीन तोरण द्वार पार्टी के स्थानीय दिवंगत नेता एवं आरएसएस के संगठनात्मक के नाम से बनाए गए हैं, जिनमें यमुना तिवारी, डॉक्टर अजीत बनर्जी एवं नरसिंह पंडित के नाम हैं। राज्य सरकार ने आदिवासियों के साथ किया छल। सालखान मुर्मू। मरांगबुरु बचाओ भारत यात्रा के तहत रविवार को जामा प्रखंड में आयोजित आदिवासियों की सभा को संबोधित करते हुए सेंगेल अभियान के अध्यक्ष और पूर्व सांसद सालखान मुर्मू ने कहा है कि गिरिडीह के पारसनाथ पहाड़ पर आदिवासियों के ईश्वर मरांगबुरु अवस्थित हैं। इसे जैन धर्मावलंबियों ने अपना बताया और Hemant सरकार ने 5 जनवरी को केंद्र सरकार को भेजे गए पत्र में हमारे इस पवित्र पहाड़ को जैनियों को सौंपने की बात कही। उन्होंने कहा है कि सरकार ने आदिवासियों के पक्ष को बिल्कुल ही दरकिनार कर दिया है। यह आदिवासी समुदाय के साथ धोखा है। यह इस समाज के लिए अयोध्या के राम मंदिर से कम महत्वपूर्ण नहीं है। मरांगबुरु की रक्षा आदिवासी अस्तित्व, पहचान और हिस्सेदारी के लिए जरूरी है। सालखान ने कहा है कि उनकी यह यात्रा 28 फरवरी तक चलेगी। सोमवार को यह यात्रा गोड्डा पहुंचेगी।
स्वास्थ्य विभाग के अनुबंध कर्मियों की हड़ताल से चिकित्सा व्यवस्था ठप। स्वास्थ्य विभाग के अनुबंध कर्मियों की हड़ताल से Jharkhand में चिकित्सा व्यवस्था पूरी तरह से चरमरा गई है। ग्रामीण क्षेत्र के अलावा शहरों के बड़े अस्पताल में भी मरीजों की इलाज कराने में परेशानी हो रही है। सरकार और अनुबंध स्वास्थ्य कर्मियों की जिद में आम लोग पीस रहे हैं, वहीं हड़ताल कर्मी भी पीछे हटने को तैयार नहीं हैं। बता दें, राजधानी Ranchi सहित पूरे राज्य में अनुबंध पर बहाल स्वास्थ्य कर्मियों की हड़ताल की वजह से ग्रामीण और शहरी उप स्वास्थ्य केंद्रों की परेशानी अब धीरे धीरे शहर के बड़े अस्पतालों में भी दिखने लगी है। स्वास्थ्य उपकेंद्र में स्वास्थ्य कर्मचारी के नहीं रहने के कारण मरीज अब रिम्स और सदर अस्पताल जैसे बड़े अस्पताल का रुख कर रहे हैं। वहीं रिम्स और सदर अस्पताल में मरीजों की संख्या बढ़ने की वजह से यहाँ भी परेशानी हो रही है। मरीजों का समुचित इलाज नहीं हो पा रहा है। पूजा सिंघल के बाद साहेबगंज डीसी ईडी के रडार पर। Jharkhand में अवैध खनन और मनी लॉन्ड्रिंग मामले की जांच की आंच लगातार सूबे के बड़े आईएएस अधिकारियों पर आ रही है। तत्कालीन खान सचिव पूजा सिंघल के बाद एक और आईएएस अधिकारी ईडी के रडार पर हैं। बता दें, ईडी की टीम अवैध खनन मामले में सोमवार को साहेबगंज के डीसी रामनिवास यादव से पूछताछ करेगी। अवैध खनन मामले में सोमवार को साहेबगंज डीसी रामनिवास यादव ईडी के सामने पेश होंगे और उनके सवालों का सामना करेंगे। ईडी ने समन भेजकर साहेबगंज के डीसी को 23 जनवरी की सुबह 11 बजे Ranchi स्थित एजेंसी के जोनल ऑफिस तलब किया है। एक साल में जारी प्रमाण पत्रों की Ranchi उपायुक्त ने सीओ से मांगी रिपोर्ट। Ranchi जिले में एक साल में जारी विभिन्न प्रमाण पत्रों का ब्यौरा उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा ने सभी अंचलाधिकारियों से मांगी है। उन्होंने एक साल में अंचल में प्रमाण पत्र के लिए मिले कुल आवेदनों, अस्वीकृत आवेदनों, जारी प्रमाण पत्रों की संख्या बताने को कहा। बता दें, पिछले दिनों भू राजस्व की समीक्षा में बताया गया है कि जिले में एक लाख संतावन हज़ार छः सौ पचास प्रमाण पत्र जारी किए गए, जबकि इकतीस हज़ार से अधिक आवेदन खारिज हुए हैं। सीओ को रिपोर्ट में इसका भी जिक्र करना होगा कि आवेदन स्वीकृत होने के बाद कितने दिनों में जारी किए जा रहे हैं। आवेदनों का रद्द किए जाने का कारण भी अंचलाधिकारियों को बताना होगा। Jharkhand में बाल यौन हिंसा के मामले में लगाया जाएगा सिंगल विंडो सिस्टम। पोक्सो मामले में सुनवाई के दौरान पीड़ित पक्ष के समक्ष आने वाली मुश्किलों व समाधान के लिए रविवार को तीन दिवसीय कार्यशाला शुरू हुई। आयोजन कैलाश सत्यार्थी चिल्ड्रेन फाउंडेशन ने डुमरदाग स्थित बीएसएनएल सभागार में हुई। मुख्य अतिथि राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष काजल यादव ने कहा है कि पोक्सो मामलों में आने वाली मुश्किलों के शीघ्र समाधान के लिए सीडब्ल्यूसी संबंधित पुलिस थाना प्रभारी व एनजीओ के साथ मिलकर कार्य योजना बनाई जाएगी।
रेप का विरोध करने पर जिंदा जलाई गई महिला की रिम्स में मौत। Jharkhand में दुष्कर्म का विरोध करने पर जिंदा जलाई गई महिला ने दम तोड़ दिया है। पुलिस ने बताया है कि रविवार की सुबह पीड़िता ने दम तोड़ दिया है। बता दें कि इस मामले में आरोप है कि सात जनवरी की रात हजारीबाग जिले में चार लोगों ने पीड़िता पर हमला किया था। महिला के साथ रेप करने की कोशिश की गई थी। यह भी आरोप है कि जब महिला ने इसका विरोध किया था तब पेट्रोल डालकर उसे आग के हवाले कर दिया गया था। हमलावरों में से तीन महिला के रिश्तेदार बताए जाते हैं। इस वारदात में सत्तर फीसदी तक झुलसी पीड़िता का रिम्स में इलाज चल रहा था। संयुक्त स्नातक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 के अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 30-31 जनवरी को। Jharkhand लोक सेवा आयोग द्वारा ली गई संयुक्त स्नातक प्रतियोगिता परीक्षा 2016 के अभ्यर्थियों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 30 और 31 जनवरी को होगा। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने इस बाबत अधिसूचना जारी की है। बता दें, अधिसूचना J S S C dot N I C dot in पर देखी जा सकती है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन JSSC ऑफिस में किया जाएगा। वेरिफिकेशन उन अभ्यर्थियों का किया जाना है जिन्होंने 2016 में बनी अनुसूचित और गैर अनुसूचित जिलों की नीति के खिलाफ हाई कोर्ट में याचिका दायर की थी। इनमें सोनी कुमार बनाम राज्य सरकार एवं अन्य और चौदह याचिका शामिल हैं। अर्जुन मुंडा बजट सत्र में कुर्मी को एसटी बनाने का बिल लाए। टोटेमिक कुर्मी कुर्मी विकास मोर्चा केंद्रीय कमेटी की बैठक रविवार को पुराना विधानसभा सभागार में हुई। बैठक में बोलते हुए मोर्चा के केंद्रीय अध्यक्ष शीतल ओहदार ने कहा है कि संपूर्ण Jharkhand का एक सशक्त संगठन टोटेमिक कुर्मी कुर्मी विकास मोर्चा है। लगातार आंदोलन का ही परिणाम है कि केंद्र सरकार ने संज्ञान लिया है। समाज के संवैधानिक अधिकार की लड़ाई चरम पर है, किंतु इस लड़ाई को अंजाम तक पहुंचाना सबसे बड़ी चुनौती है। कुर्मी को अधिकार से वंचित करने के लिए चौतरफा साजिश हो रही है। सदियों से साथ रहने वाले भी हमारे विरोधी में रैली की घोषणा कर चुके हैं। इससे संभावना बढ़ गई है कि Jharkhand में गृह युद्ध की स्थिति बन जाए। कोडरमा में पोक्सो एक्ट एवं किशोर न्याय अधिनियम पर जिला स्तरीय कार्यशाला। जिला विधिक सेवा प्राधिकार कोडरमा के तत्वावधान में फरेंदा में पोक्सो एक्ट एवं किशोर न्याय अधिनियम पर आधारित जिला स्तरीय district level multi stakeholders consultation programme के तहत कार्यशाला का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि प्रधान जिला एवं सत्र न्यायाधीश सह अध्यक्ष जिला विधिक सेवा प्राधिकार वीरेंद्र कुमार तिवारी एवं विशिष्ट अतिथि कोडरमा के पुलिस अधीक्षक कुमार गौरव, जिला जज प्रथम मोहम्मद गुलाम हैदर आदि ने संयुक्त रूप से दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया।
एफसीआई गोदाम से हजारों क्विंटल अनाज गायब, एफआईआर दर्ज। वर्ष 2022 के जून माह में अधिकारियों ने पलामू के एफसीआई गोदाम की जांच की थी, जिसमें अनाज घोटाला का मामला उजागर हुआ है। हजारों क्विंटल अनाज घोटाला का मामला है। इस संबंध में एफसीआई के क्षेत्रीय प्रबंधक ने गोदाम प्रबंधकों के खिलाफ थाने में एफआईआर दर्ज कराई है। बता दें, फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के गोदाम में बड़ा घोटाला सामने आया है। गोदाम से हजारों क्विंटल अनाज गायब है। यह घोटाला मई जून 2022 में हुआ है। पूरे मामले का खुलासा फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के अधिकारियों की जांच से हुआ है। पूरे मामले में आरोपी गोदाम प्रबंधन के खिलाफ मेदिनीनगर टाउन थाना में एफआईआर दर्ज कराई गई है। एफआईआर दर्ज करने के बाद पुलिस ने पूरे मामले में जांच शुरू कर दी है। धनबाद में उपाध्यक्ष सहित 20 सूत्री समिति के सदस्यों ने दिया इस्तीफा। धनबाद जिला 20 सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के उपाध्यक्ष सहित सभी सदस्यों ने सामूहिक रूप से इस्तीफा दे दिया है। सभी प्रखंडों के 20 सूत्री अध्यक्षों ने भी इस्तीफा देने की घोषणा की है। सभी ने कहा है कि पूरे Jharkhand खासकर धनबाद जिला में अफसरशाही हावी है, आम जनता तक कल्याणकारी योजनाएं नहीं पहुंच पा रही है। जिला 20 सूत्री कार्यक्रम कार्यान्वयन समिति के उपाध्यक्ष ब्रजेंद्र प्रसाद सिंह की अध्यक्षता में बैठक रविवार को सर्किट हाउस में हुई। इसमें जिला प्रशासन द्वारा धनबाद जिला 20 सूत्री कमेटी एवं प्रखंड 20 सूत्री कमेटी के प्रति उदासीनता और उपेक्षा करने का आरोप लगाया गया है। डोरांडा कॉलेज मामले में छह लोगों पर हत्या का आरोप। राजधानी Ranchi के डोरांडा कॉलेज के छात्र शिवम मिश्रा की तोरपा के पांडु पुंडिंग फॉल में डूबने से हुई मौत के मामले में उसके पिता का बयान दर्ज किया गया है। पिता का बयान बरियातू थाना के रिम्स पुलिस सहायता केंद्र में दर्ज किया गया। दर्ज बयान में पिता ने छह लोगों पर उनके पुत्र की हत्या करने का आरोप लगाया है। बता दें, शिवम के पिता ने जिन पर हत्या का आरोप लगाया है उनमें मुकेश कुमार, प्रिया गुप्ता, मोहम्मद इरफान आलम, मीना मांझी, ममता हेम्ब्रम और निकिता कुमारी शामिल हैं। बता दें कि शिवम अरगोड़ा थाना क्षेत्र के ढेला टोली में किराए के मकान पर रहता था। बैंक अधिकारी से लूट का Ranchi पुलिस ने किया खुलासा। पुलिस ने रविवार को लूटपाट के एक बड़े गिरोह का उद्भेदन किया है। रांची के संडे मार्केट के पास हथियार के बल पर बंधन बैंक के फील्ड ऑफिसर से लूटपाट के मामले का खुलासा करते हुए पुलिस ने इस वारदात को अंजाम देने वाले तीन लुटेरों को गिरफ्तार भी कर लिया है। गिरफ्तार लुटेरों में रामगढ़ के गिद्दी का शमशेर आलम, रातू के आमटांड निवासी अरविंद गोप और आकाश बैठा शामिल हैं। आरोपितों के पास से पुलिस ने लूट का टैब, मोबाइल के अलावा फर्जी नंबर प्लेट बरामद किया है। पूछताछ में आरोपियों ने पुलिस के समक्ष अपना जुर्म स्वीकार कर लिया है। पूछताछ में पुलिस को यह भी पता चला है कि आरोपी शमशेर गिरोह का सरगना है।
आदिवासी समाज पर हो रहा है चौतरफा हमला। खूंटी जिला आदिवासी छात्र संघ की ओर से रविवार को जादूर अखाड़ा में आदिवासी एकता सम्मेलन का आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि बिशुनपुर विधायक चमरा लिंडा थे। विधायक चमरा लिंडा ने कहा है कि वर्तमान में आदिवासी समाज के ऊपर चौतरफा हमला हो रहा है। इसमें राजनीतिक साजिश के तहत कुर्मियों को अनुसूचित जनजाति की श्रेणी में लाने का प्रयास किया जा रहा है। उन्होंने कहा है कि यदि कुर्मी समाज को अनुसूचित जनजाति में शामिल किया गया तो पूरे आदिवासी का हक उनके पास चला जाएगा। साथ ही उन्होंने यह भी कहा है कि वैसे भी सरना कोड नहीं रहने के कारण सरना धर्मावलंबियों को काफ़ी नुकसान हो रहा है। गोल प्रतिभा खोज परीक्षा में शामिल हुए आठ हज़ार से अधिक छात्र। गोल इंस्टीट्यूट द्वारा बिहार, Jharkhand, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ के छठी से लेकर बारहवीं तक पढ़ाई कर रहे छात्रों के बीच रविवार को गोल प्रतिभा खोज मुख्य परीक्षा हुई। इसमें आठ हज़ार से अधिक छात्रों ने भाग लिया। गोल के founder and managing director Vipin Singh ने बताया है कि पिछले बारह वर्षों से आयोजित की जा रही इस परीक्षा के मध्य से अब तक सैकड़ों छात्रों के प्रतिभा को प्रोत्साहन एवं मार्गदर्शन के माध्यम से निखारते हुए मेडिकल, इंजीनियरिंग, सिविल सर्विसेज एवं कई अन्य प्रतियोगिता में सफलता प्राप्त करने में सहयोग दिया गया है। झामुमो की बैठक में स्थापना दिवस की तैयारी पर चर्चा। Jharkhand मुक्ति मोर्चा धनबाद जिला संयोजक मंडली द्वारा पूर्ण निर्धारित कार्यक्रम के तहत चिरकुंडा नगर पंचायत समेत तीन प्रखंडों के पदाधिकारियों की बैठक 22 जनवरी को निरसा में हुई। बैठक में धनबाद के गोल्फ ग्राउंड में होने वाले पार्टी के स्थापना दिवस समारोह की तैयारियों पर चर्चा हुई। प्रत्येक प्रखंड, नगर पंचायत और Jharkhand कोलियरी मजदूर यूनियन से सैकड़ों कार्यकर्ताओं को ले जाने की रणनीति बनाई गई। बैठक की अध्यक्षता प्रखंड अध्यक्ष नरेश मरांडी ने किया है। Jharkhand फुटबॉल संघ के उपाध्यक्ष वीरेंद्र कुमार नहीं रहे। हजारीबाग एथलेटिक संघ के महासचिव सह Jharkhand फुटबॉल संघ के उपाध्यक्ष वीरेंद्र कुमार का सतहत्तर साल की उम्र में निधन हो गया। अपने निवास पंडित जी रोड में रविवार को अंतिम सांसें ली है। उनके निधन से हजारीबाग के खेल प्रेमियों में शोक की लहर दौड़ गई है। उनके परिवार में उनकी पत्नी, तीन पुत्र और पुत्रवधू हैं। उनका एक पुत्र इंग्लैंड में जबकि दो पुत्र सिंगापुर में रहते हैं। उनकी अंतिम यात्रा 24 जनवरी को निकाली जाएगी। अनुशासनहीनता के दोषी नेताओं पर कार्रवाई को लेकर असमंजस में कांग्रेस। Jharkhand कांग्रेस के पाँच नेताओं को अनुशासनहीनता का दोषी करार किए लगभग पंद्रह दिन बीत गए हैं। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर से एक पखवाड़ा पहले ही इस पर कार्रवाई की अनुशंसा भी की गई, लेकिन अब तक दोषी पाए गए नेताओं पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। इधर पार्टी की ओर से दिए गए बयान पर गौर करें तो लगता है कि दल के दिग्गज नेताओं पर कार्रवाई को लेकर कांग्रेस नेतृत्व दुविधा में है। कांग्रेस के प्रदेश महासचिव और प्रदेश प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने कहा है कि यह सही है कि प्रदेश कांग्रेस की अनुशासन समिति ने पार्टी के पाँच नेताओं पर अनुशासन तोड़ने का आरोप को सही माना, जिसके बाद उन्हें पहले शोक काज और फिर पार्टी से निष्कासित करने की अनुशंसा की गई है। Jharkhand में मनरेगा में फर्जीवाड़ा। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम मनरेगा के तहत निबंधित जॉब कार्डधारी मजदूरों को बिना काम के ही मजदूरी का भुगतान हो रहा है। मजदूरों को पता नहीं कि किस योजना में उनको काम मिला है, कार्यस्थल कहाँ है। बस जब मजदूरी भुगतान की बारी आती है तो बिचौलिया एवं सीएसपी संचालक उनके घर पहुंचकर अंगूठा लगवाते हैं। मजदूरी मद में जितना भुगतान बनता है उसका दस फीसदी राशि देकर शेष राशि ले लेते हैं। यह काम धड़ल्ले से चल रहा है, सबको पता है, लेकिन यहाँ बिचौलियावाद पूरी तरह हावी है। टाटा स्टील के एमडी को रघुवर दास ने लिखा पत्र। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री एवं भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने टाटा स्टील के सीईओ एवं प्रबंध निदेशक टीवी नरेंद्र को एक पत्र लिखा है। इस पत्र में टिस्को के नैतिक मूल्यों और सामाजिक दायित्व की शोहरत का जिक्र करते हुए जमशेदपुर के स्ट्रेट माइल रोड पर बाराद्वारी मोड़ से एग्रीको चौक तक फ्लाई ओवर ब्रिज निर्माण का आग्रह किया। पूर्व मुख्यमंत्री ने अपने पत्र में लिखा है कि यह जमशेदपुर देश का पहला शहर है जहां एक औद्योगिक इकाई पूरे शहर में सड़क निर्माण, मरम्मत, बिजली और पानी की आपूर्ति, घर घर कचरा उठाव, सीवरेज के समुचित व्यवस्था जैसी मूलभूत सुविधा प्रदान करती है, जहां दूसरी कंपनियां सामाजिक दायित्व के नाम पर अपने मुनाफे का महज दो प्रतिशत सी एस आर के तौर पर खर्च करती है, वहीं टाटा स्टील इससे बहुत अधिक खर्च करती रही है। गुमला के 200 गांवों में जल्द पहुंचेगी मोबाइल सेवा। गुमला जिले के गांवों में बीएसएनएल के 60 और एयरटेल कंपनी के 40 मोबाइल टावर लगाए जाएंगे। टावर लगते ही गांवों तक मोबाइल कनेक्टिविटी पहुंचेगा, जिससे ग्रामीण क्षेत्र के लोग मोबाइल सेवा का लाभ उठा पाएंगे। आज भी गुमला जिले के 200 से अधिक गांवों में मोबाइल कनेक्टिविटी नहीं है, जिससे लोगों को डीलर के यहां से राशन लेने के अलावा बच्चों की पढ़ाई और दूर में रहने वाले रिश्तेदारों से बात करने में परेशानी होती है। बता दें, गुमला जिला प्रशासन इन समस्याओं से वाकिफ है, इसलिए प्रशासन ने ऐसे गांवों को चिन्हित किया है जहां आज़ादी के 75 साल बाद भी मोबाइल नेटवर्क नहीं है।
24 लाख लोगों को फाइलेरिया दवा खिलाने का केंद्रीय जांच शुरू। फाइलेरिया उन्मूलन को लेकर स्वास्थ्य विभाग की ओर से धनबाद जिले के 24 लाख लोगों को मास ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन के तहत दवा खिलाने का दावे किया गया था। अब इस दावे की केंद्रीय टीम ने जांच शुरू कर दी है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के national institute of malaria research की टीम ने धनबाद में शुरू कर दी है। रिसर्च टीम में शामिल प्रतिनिधियों ने धनबाद के विभिन्न प्रखंडों के ग्रामीण इलाकों में निरीक्षण करके लोगों से जानकारी ले रही है। रविवार की सुबह केंद्रीय टीम उग्रवाद प्रभावित टुंडी और तोपचांची के विभिन्न इलाकों का दौरा कर रही है। Jharkhand में बुजुर्गों के इलाज का होगा आकलन। Jharkhand में वरिष्ठ जनों के इलाज में मिल रही सुविधाओं का आकलन किया जाएगा। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन ने सर्वोच्च न्यायालय के आदेश पर सभी जिला के सिविल सर्जन और मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के प्रमुख को पत्र लिखकर तीन दिनों के भीतर रिपोर्ट सौंपने को कहा है। इस रिपोर्ट में अस्पताल के अंदर साठ वर्ष से अधिक उम्र के नागरिकों की चिकित्सा की क्या व्यवस्था है, उसकी पूरी जानकारी दी जाएगी। इस संबंध में दिल्ली उच्च न्यायालय ने पूर्व में आदेश पारित कर नेशनल प्रोग्राम और हेल्थ केयर ऑफ एल्डरली योजना के तहत जीरियाट्रिक वार्ड और उनमें मिल रही सेवाओं की विशेष निगरानी करने को कहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.